अस्सलाम अलेकुम बच्चों, मैं हूँ आपका आउनलाइन गीचर सेयद अहमद हुसेन, नगरपाली का उर्दू स्कूल नंबर 5 कुर्वाडी से, बच्चों, चट्टी जमात का जनरल साइंस सबक नंबर 1 और 2 हम पढ़ चुके हैं, आज हम सबक नंबर 3 की तरफ जा रहे है आईए बच्चों, चट्टी जमात जनरल साइंस का तीसरा सबक, जानदारों में तनवो और दर्जाबंदी, आज हम पढ़ेंगे आईए इस वीडियो की मदद से हम सबक को समझते हैं च्छटी जमात जन्रल साइंस जानदारों में तनोवों और दर्जाबंदी आज हम इस सबख को पढ़ेंगे तनोवों यानि क्या तनोवों यानि खिसम खिसम का होना, मुख्तलिफ रंगों का होना जानदारों का मुख्तलिफ होना, फिसम फिसम का होना इसे तनोवों कहते हैं नबातात और हैवानात में बहुत ज़्यादा फर्ख होता है, यानि बहुत ज़्यादा तनोवों पाया जाता है इनकी जिसमानी साख्त, रंग और जसामत में भी फर्ख पाया जाता है नबातात में तनोवों, अब हम इसे समझाएंगे नबातात में तनोवों, छोटे नबातात यानि घास पूस, उंचे दरख्त, पानी के अंदर के नबातात, जो पानी के अंदर पाया जाते हैं पानी के सते पर नबातात, यानि कमल का फूल वगएरा और रिकिस्तान में पाया जाने वाले नबातात, जो कड़ी धूप और रेत में नशनोमा पाते हैं नबातात की खिसमें नबातात की खिसमें नबातात की पहली खिसमें है खुद कफील नबातात, गैर कफील नबातात, और किरम खोर नबातात आईए अब हम इन खिसमें को समझते हैं खुद कफील नबातात, जो रवातात सूरज की रोशनी और इन में मौझूद खिसरे की मदद से अपनी खिसमें खुद तयार करते हैं, उन्हें खुद कफील नबातात कहते हैं खुद कफील नबातात की मिसाले हैं, जास्वंदी, आनार, सदाबहार वगयरा दूसरी खिसम है गैर कफील नबातात ऐसे नबातात जो अपनी खिज़ा दूसरे पौन्दों से हासिल करते हैं, इन्हें गैर कफील नबातात कहते हैं इनकी मिसाले हैं, फुपुन्द, ताग, अमरबेल वगयरा नबातात की तीसरी खिसम है करम खोर ऐसे नबातात जो शिकार करते हैं, किड़े मकोडों को अपना शिकार बनाते हैं, इन्हें करम खोर नबातात कहते हैं इसकी मिसाल है सुराहिदार पौदा वगयरा नबातात की जमात बन्दी की जरूरत क्यों हुई, आएए इसे हम समझते हैं आज तक हमें लाखो नबातात और इनके तनोओ की मालूमात हमारे पास जमा हो चुकी हैं, जिन में जिसमानी साख्त, शकल, पूलों की तादाद, बू, फल वगयरा के लिहास से बहुत ज़्यादा तनोओ पाया जाता है। नबातात के इस तनोओ के मुताले में सहूलत पैदा करने की खादिर इनकी जमात बंदी की जाती है। नबातात की साख्त, इनके आज़ा, इनकी एकसानियत और फर्थ को समझना जरूरी है। नबातात की साख्त नबातात की साख्त इस तरह से है बच्चों, नबातात की साख्त इस तरह है। जमीन के नीचे का हिस्सा यह हिस्सा जो के जमीन के नीचे होता है। और दूसरा हिस्सा है जमीन के उपर का हिस्सा यानि ये हिस्सा जमीन के उपर होता है जो हमें दिखाई देता है जमीन के नीचे क्या हिस्सा इसमें क्या शामिल है जमीन के नीचे की हिस्से में जड़ होती है जड़ क्या काम करती है आईए हम समझते है जड़ मिट्टी को थामे रखती है जड़ पौदे को सहारा देती है जड़ पानी और गिजाई माद्दे जजब करती है जड़ गिजा काज जखेरा भी करती है जड़े दो खिसम की होती है नमबर एक असल जड़ इसकी मिसाले है जास्वंदी और बर्गत वगेरा जड़ की दूसरी खिसम है रेशिदार जड़ इसकी मिसाले है प्याज घाज वगेरा नमबर की साथ का दूसरा हिस्सा है जमीन के उपर का हिस्सा इसमें तना, पत्ते, फूल, और खल शामिल है ये जमीन के उपर का हिस्सा है जो हमें दिखाई देता है अब तने का काम क्या है? तना गिज़ा की तैयारी करता है गिज़ा को मुक्तलिफ हिस्सों तक पहुँचाने का काम करता है गिज़ा का जखेरा करने का काम तना करता है पौदे को सहारा देता है और अवजाई से नसल के अमल अन्जाम देता है ये तने के अहम काम है पत्ते पत्ते गज़ा तायार करते हैं पत्तों की दो खिसमे हैं नमबर एक मुफर्द पत्ते और मुरकब पत्ते ये पत्तों की मुफर्द खिसम है और ये पत्तों की मुरकब खिसम है इस तरह के पत्तों को मुरकब पत्ते कहते हैं फूल फूल मुख्तलिफ रंगों के होते हैं फूलों में खुजबू होती है फूल अवजाय से नसल का एक अहम हिस्सा है फूलों की अपनी साफ्त होती है यानि फूलों की अपनी साफ्त होती है फूल के अलग-अलग हिस्से होते हैं अगला हिस्सा है फल फूलों की अलग-अलग हिस्समे होती है फूलों का अपना-पना जाइखा होता है फूलों का अपना-पना जाइखा होता है कुछ फल मीठे होते हैं, कुछ फल खटे होते हैं, और कुछ फल खटे मीठे होते हैं, आप ये जानते हैं कि फलों का अपना अपना जायखा होता है फलों में बीज की तादा से नया पौदा तयार होता है फलियों का शिमार भी फलों में ही होता है बीजों से ही नया पौदा निकलता है तने की साख्त और उंचाई तने की साख्त और उंचाई में दरख्त जोके उंचे होते हैं, इनके तने उंचे होते हैं जाडी इनके तने छोटे होते हैं, पौदा और बेल आईए अब तने की साथ और उनकी उंचाई के हिसाब से इन्हें हम समझते हैं दरख्त दरख्तों में तने उंचे होते हैं सफ्त और मजबूत होते हैं इन में शाखे निकलती हैं कई साल तक फूल और फल लगते हैं दरख्त कसीर साला होते हैं मिसाले हैं आम, बर्गत, इमली वगएरा तने की साफ्ट की दूसरी खिस्म है जाड़ी जाड़ी की जसामत कम होती है, उंचाई दो से तीन मिटर होती है तने मोटे और सक्त होते हैं, इसकी मिसाले हैं जयास्वंदी वगएरा तने की साफ्ट और उंचाई की हिसाब से अगली खिस्म है पौदा पौदे आम तोर पर एक से देर मिटर की लामबाई के होते हैं, इसकी मिसाल है सदाबहार तने की साफ्ट और उंचाई की चौती खिस्म है बेल बेल का तना बेहत लचकदार, नर्म और हरा होता है सहारे की मदद से इसकी नशोनुमा तेजी से होती है कुछ बेल जमीन पर ही फैलती है मिसाले हैं तर्बूज, अंगूर वगएरा देखा बच्चों आपने अब इस सबख का दूसरा हिस्सा जानदारों में तनवों और दर्जाबंदी हम अगले हिस्ते में पढ़ेंगे